Everyone, how are you all today? I hope you all are well. So today we are going to start our last chapter that is waste water story. Seventh class का सिलेबस इसी के साथ ख़त्म हो जाएगा और जो नेक्स्ट क्लासेस है उसका स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है? सो वेस्ट वाटर सबसे पहले होता क्या है? Waste water is the black brown water that goes down the drains from the sinks, showers, toilets, laundries, etcetera. ये आपका वेस्ट वाटर क्या होता है? वेस्ट वाटर जो होता है बेसिकली सारा गंदगी वाला पानी होता है जो भी वेस्ट हो चुका होता है, जो आपके टॉयलेट से निकलता है, जो शावर से निक-, अ, पानी वेस्ट होता है, सिंक से, लॉन्ड्री से, अलग-अलग जगह से, इंडस्ट्री से, इसको हम बोलते हैं वेस्ट वाटर। ये एक्चुअली ब्लैक ब्राउन कलर का होता है क्योंकि इसमें इम्प्योरिटीज़ होती हैं, डर्ट होती है, ठीक है। फिर आपका नेक्स्ट आ जाता है टॉपिक सीवेज। सीवेज क्या है? It is a waste water released by homes, industries and hospitals etcetera. ये जितनी भी सारी वेस्ट वाटर होती है जो हमारे घरों से, इंडस्ट्री से, इससे रिलीज़ होती है, उसको हम लोग बोलते हैं sewage. It also constitutes the rain water. जो रेन वाटर होता है सारा का सारा जो नालियों में बह जाता है, ये सारा का सारा सीवेज सिस्टम सीवेज के अंदर ही आ जाता है, ठीक है। फिर है the impurities are known as contaminants. अब आगे आगे हम लोग जो पढ़ेंगे उसमें बार बार आपका वर्ड्स कई बार आएगा कंटेमिनेंट्स। कंटेमिनेंट्स का मतलब होता है गंदगी, ठीक है, गंदी चीज़ों, इम्प्योरिटीज़ को हम लोग बोलते हैं कंटेमिनेंट्स। सो आपका नेक्स्ट है, ये आप जैसे इस पिक्चर में देख सकते हो कि सारा का सारा कंटेमिनेटेड वाटर है, मतलब गंदा पानी है। ये सीवेज सिस्टम जितना भी इंडस्ट्रीज़ होती हैं उससे सारा गंदगी वाला जो पानी होता है वो कहाँ रिलीज़ कर दिया जाता है हमारी वाटर बॉडीज़ में, लाइक रिवर्स, पॉन्ड्स। और आप लोगों को तो वाटर वाले चैप्टर में मैंने बताया था कि फ्रेश वाटर कितना ही कम रह गया हुआ है ना, वन परसेंट के बराबर है फ्रेश वाटर। अगर हम उसी को गंदा कर देंगे तो हम बाद में पानी खुद से कहाँ से पियेंगे, है ना। तो ये सारा का सारा जितनी भी इंडस्ट्रीज़ होती हैं ट्रीट करती नहीं वेस्ट को, सीधे के सीधे इसमें डाल देती हैं। जैसे आपने देखा था गंगा वाले टाइम पे जो गंगा की इम्प्योरिटीज़ हो गई थी, बहुत गंगा गंदी हो गई थी, तो वो इसी कारण हुई थी, ठीक है। फिर आपका नेक्स्ट चले जाता है वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट। अब इसके बाद में गवर्नमेंट ने क्या डिसाइड किया कि जो इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रीज़ हैं उनको वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाने पड़ेंगे ताकि जो गंदगी है जो वो रिलीज़ करते हैं पानी में वो हार्मफुल ना हो हमारे लिए, और जो उनके अंदर रहते हैं, जो पानी के अंदर जीव रहते हैं या एनिमल्स रहते हैं, एक्वाटिक प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, उनको कोई भी खराबी ना आए, ठीक है। तो इसमें क्या था, the waste water is pass to the bar screens. जो जितना भी गंदा पानी होता है एक इस तरह की बार स्क्रीन्स होती हैं उसके साथ उसके अंदर से गुजारा जाता है। Then the larger objects like rags, sticks are removed. जितने भी गंदे गंदे बड़े बड़े से पार्टिकल्स होते हैं, जैसे कई लोग, अ, वाटर बॉडीज़ में आपके वो फेंक देते हैं, क्या बोलते हैं उसको, कपड़े फेंक देते हैं अपने, है ना, स्टिक्स होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है गलत मलत बड़ी बड़ी सी, और वो सारी की सारी जितनी भी हैं वो इस बार से रुक जाती हैं और जितना पानी होता है वो आगे को ट्रांसफ़र हो जाता है एक टैंक में जहाँ पर सैंड और ग्रिट होती है। सैंड और ग्रिट क्या करती है, जितने भी इम्प्योरिटीज़ होती है सैंड और ग्रिट के पार्टिकल्स के साथ अटैच हो जाती है और वो नीचे बैठ जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, spread of fresh water decrease. इसमें जो फ्रेश वाटर जो है मतलब वो रुक जाता है, उसकी स्पीड जो है उसकी कम हो जाती है, speed of fresh water decreased. Then it is transfer to the larger tank, फिर इसको लार्जर टैंक में डाल दिया जाता है, बड़े टैंक में। Then sludge बन जाता है, sludge is transfer to the another tank. फिर जो स्लज होता है वो दूसरे टैंक में डाल दिया जाता है। यहाँ पर एनॉर्बिक बैक्टीरिया डाल देते हैं। मैंने आपको अपने पहले चैप्टर्स में भी पढ़ाया था, ये एनॉर्बिक बैक्टीरिया क्या होते हैं, इनको ऑक्सीजन की कोई रिक्वायरमेंट भी नहीं होती, ये बिल्कुल गंदी मंदी चीज़ों को खा लेते हैं, ठीक है। तो ये इम्प्योरिटीज़ को क्या करेंगे, खा लेंगे और जो हमारा पानी है उसको सही कर देंगे और ज़्यादा सही कर देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या होगा, air is pumped into the clarified water. जितना आपका पानी साफ़ हुआ था उसके अंदर क्या हो जाएगा, क्लैरिफाइड एयर डाली जाएगी और उसके अंदर क्या होगा, एओर्बिक बैक्टीरिया होगा। एओर्बिक बैक्टीरिया के बारे में मैंने आपको पहले ही बताया है कि क्या होता है एओर्बिक बैक्टीरिया। एओर्बिक बैक्टीरिया होता है जो ऑक्सीजन टेकिंग बैक्टीरिया होता है, उसको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है, तो वो सारी की सारी चीज़ें जो हैं उससे प्योरीफाइड हो जाएंगी। Then the suspended microbe settle at the bottom of the tank as activated sludge. फिर क्या होगा, जितने भी माइक्रोब्स होंगे वो आपकी नीचे आ, हो जाएंगे बिल्कुल, और साथ में जो वाटर है उसको ऊपर ऊपर से निकाल लिया जाएगा। Sludge and the water is remove from the top. Then आपका उसके बाद क्या होता है, the activated sludge is about 97% water. Water is removed by sand drying beds. एक सैंड के ड्राइंग बेड्स होते हैं, उससे जो है आपका पानी रिमूव कर लिया जाता है और जो स्लज होती है is used as manure, मतलब जो गंदगी बन गई होती है उसको हम मेन्योर की तरह यूज़ करते हैं। मेन्योर क्या होते हैं, आपने सुना होगा फर्टिलाइजर्स, मेन्योर्स। अब मेन्योर एक खाद होती है, बहुत अच्छी सी खाद होती है जो हमारे पौधों को उगने में हेल्प करती है, अच्छी तरह से उसकी प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करने के लिए, ठीक है। फिर आपका क्या होता है, treated water has a low level of organic material and suspended matter. जितना भी सारा का सारा आपका पानी ट्रीट किया हुआ होता है उसके अंदर क्या होता है, ऑर्गेनिक मटेरियल बहुत ही कम होता है और सस्पेंडेड मटेरियल बहुत ही कम होता है। फिर इसको जो ट्रीट कर लिया मतलब ये हार्मफुल नहीं है हमारे वाटर बॉडीज़ के लिए या उसमें जो रह रहे हैं एनिमल्स के लिए या हम लोगों के लिए, तो इसको डिस्चार्ज होता है वो इस तरह से सारा का सारा जो ट्रीट है वो हो जाता है। उसके बाद में जब साफ़ पानी हो जाता है तो इंडस्ट्रीज़ जो होती हैं उस साफ़ पानी को कहाँ पर दे देती हैं, वाटर बॉडीज़ में डाल देती हैं ताकि उनको उनको भी हार्म नहीं और हम लोगों को भी हार्म नहीं, ठीक है। फिर आपका क्या होता है लास्ट अगला, ये देख सकते हो आप, ये है water waste water treatment plant. इस तरह के बड़े बड़े ट्रीटमेंट प्लांट्स होते हैं, ऐसे भी होते हैं और छोटे छोटे भी होते हैं, ठीक है।
फिर आ, आपका आता है बेटर हाउस कीपिंग एक्टिविटीज़। अब ये क्या है? बेटर हाउस कीपिंग एक्टिविटीज़ होती हैं जैसे आप जो घर पे कुछ ना कुछ कर सकते हो वेस्ट वाटर को ट्रीट करने के लिए, जैसे cooking oil and fat should not be thrown down the drain. जितना भी आप फैट्स, घी में जो खाना बनाते हो, कुछ भी करते हो, वो आप ऐसे सिंक में डाल देते हो ना, तो वो ड्रेन में चल जाता है, नीचे नालियों में चल जाता है, फिर ब्लॉक हो जाती है नालियाँ उससे। तो उस वाटर को हम लोग क्या कर सकते, तो इसको हम रिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। फिर आपका आता है chemicals like paints, motor oil etcetera should not be thrown into the fresh water, because ये एक्वाटिक जो हमारी लाइफ होती है, एक्वाटिक एनिमल्स होते हैं, उनको डिस्ट्रॉय कर देते हैं, एक्वाटिक प्लांट्स को डिस्ट्रॉय कर देता है। उसके बाद जो हमने फ्रेश वाटर पीना होता है उसको भी गंदा कर देते हैं, ठीक है। फिर है used tea leaf, solid food remain, इसको भी आपने डस्टबिन में फेंकना है, ऐसे इधर उधर नहीं फेंक देना किसी भी वाटर बॉडी में। फिर आपका नेक्स्ट आता है सैनिटेशन एंड डिजीजेस। इसमें क्या होता है, poor sanitation and contaminated drinking water can cause the number of diseases. अब जितना गंदा पानी होता है, बहुत सारी गंदे गंदे डिजीजेज हो जाती हैं, जैसे कॉलेरा, टाइफाइड, पोलियो, जॉन्डिस, ये सारा गंदे पानी से ही होता है, ठीक है। तो अपने आप को अगर बचा के रखना है तो वेस्ट वाटर की ट्रीटमेंट करो अपने घरों पे भी। इंडस्ट्रीज़ तो आजकल कर ही रही हैं, आप अपने घर में भी करो ताकि जो गंदी आदतें आप सबको पड़ी हैं वो सही हो सके। नेक्स्ट है आपका alternative arrangement for the sewage disposal. अब अलग अलग तरह के सीवेज डिस्पोजल के मेथड्स भी होते हैं, जैसे कि आपका केमिकल टॉयलेट्स, ये सारा का सारा ट्रेन्स में आजकल यूज़ होती है। इंडियन ट्रेन ने, रेलवे ने स्टार्ट की थी केमिकल टॉयलेट्स बनाना। अगर आप कहीं भी आप जाते हो, और भी कहीं जाते हो, जैसे कि पैराग्लाइडिंग के लिए, जैसे आप धर्मशाला धर्मशाला वाली साइड जाते हो, इंद्रुनाग वाली साइड जाते हो, वहाँ पैराग्लाइडिंग होती है ना। तो पैराग्लाइडिंग जब होती है वहाँ पर, तो वहाँ पर भी ये केमिकल टॉयलेट्स होते हैं। कंपोस्टिंग पिट्स, ये क्योंकि इजीली हैंडल होते हैं इसलिए केमिकल टॉयलेट्स हर जगह लगा सकते हैं इजीली। टैंक्स होते हैं, ठीक है। अब मैं आपको पिक्चर्स भी इसकी दिखाती हूँ। इसकी पिक्चर देखो, ये है सेप्टिक टैंक्स। इन टैंक्स में वाटर, जो वेस्ट वाटर है वो ट्रीट हो सकता है। फिर आपका अगला आ जाता है केमिकल टॉयलेट। इस तरह के दिखते हैं कुछ केमिकल टॉयलेट्स, ठीक है। फिर आपका आ जाता है ये सारा का सारा जितना भी है वो कवर अप हो जाता है। सो थैंक यू ऑल कि आप लोगों ने साथ दिया, इतना ज़्यादा सपोर्ट किया। सेवन्थ क्लास के जितने भी सारे बच्चे हैं, तो आपके लिए एक स्पेशल मैसेज भी है, so do watch it. Thank you. Hello everyone, as you have seen this was the last chapter of seventh class syllabus of biology. So next time हम लोग स्टार्ट करेंगे कुछ ही दिनों में आपका एट्थ क्लास की नया सेशन स्टार्ट होगा, जिसमें एट्थ क्लास के सारे बायो के जितने भी आपके चैप्टर्स हैं वो कंप्लीट करेंगे हम लोग, और फन एक्टिविटीज़ या फिर गेस्ट अपीयरेंसेस वो भी होती रहेंगी। So stay tuned and do subscribe, like and share as much as you can. और अब जितने भी आप सेवन्थ क्लास वाले सब्सक्राइबर्स थे, कुछ भी थे, उन लोगों को भी मैं कह रही हूँ कि जो एट्थ क्लास के आपके फ्रेंड्स हैं या फिर आपकी बड़ी दीदी भैया कुछ भी एट्थ क्लास के होंगे तो उनको बोलना कि इसमें जो चैप्टर हैं आपके वो सेशंस थोड़ी देर में स्टार्ट हो जाएंगे। सो स्टे ट्यून्ड। और साथ में एक और चीज़ मैं आपको बोलना चाहती हूँ, जैसे कि आप लोग कई सारे होंगे वो समझते होंगे कि सेवन्थ क्लास का सिलेबस तो कंप्लीट हो गया, बट हम आगे क्या करेंगे, या फिर कोई बड़े सब्सक्राइबर होंगे है ना जो सेवन्थ क्लास का नहीं पढ़ते इसमें। बट एक्चुअल में क्या होता है, जो कितने भी आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, एज you have seen कि जो पीसीएस की नोटिफिकेशन है या फिर आपका यूपीएससी होता है, उसमें जो आपका बायो का भी थोड़ा सा पोर्शन रहता है वो आता है आपका N C R T seventh to tenth class के बीच बीच में। तो वो सारा का सारा आपने कंप्लीट आउट करने के लिए ये वाली जो वीडियोस हैं आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगी। So it is helpful for both the children as well as the adults one, जिन्होंने अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर ली है, वो स्टूडेंट्स नहीं गए हुए अब कहीं भी कॉलेजेस यूनिवर्सिटी में, तो उनके लिए भी ये बहुत हेल्पफुल होगा। So do subscribe, like and share. Thank you.